गुंडों से बचाकर Ishan पहोचायेगा Savi को ईशा मैम के घर और यहाँ फिर से होगा ईशा और Ishan का आमना सामना।
को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि Savi फंस जाएगी गुंडों के बीच में, यहाँ से निकलने की बहुत कोशिश करती है, पर यहाँ ये गुंडे Savi के साथ साथ बदतमीजी करते हैं। तभी यहाँ पर पहुंच जाता है Ishan और Savi को इन गुंडों से बचाता है। Ishan Savi से ये भी पूछता है कि क्या तुम बिल्कुल भी बेअकल हो, इतनी रात को इस सुनसान रास्ते पर भला कौन आता है। Savi कहती है उसे नहीं पता था कि ये रास्ता इतना खतरनाक है। खैर यहाँ पर आप देखेंगे Ishan और Savi की हर बार की तरह फिर से बहस होती है और Ishan Savi को पूछता है कि अब तुम्हें कहाँ जाना है। Savi कहती है उसे ईशा मैम के घर जाना है और Ishan उसे अपने साथ लेकर ईशा मैम के घर छोड़ने जाता है। यहाँ पर Savi को छोड़ता है, अंदर आने के लिए मना करता है। Savi जाती है अंदर, लेकिन Savi गलती से अपना बैग गाड़ी में भूल जाती है। ऐसे में Ishan Savi का बैग लेकर अंदर आता है और ईशा और शांतनु Ishan को देखकर बेहद खुश हो जाते हैं। साथ ही ईशा यहाँ Ishan को देखकर ये भी कहती है कि I am proud of you बारा। ये सुनकर Ishan इग्नोर कर देता है, कोई जवाब नहीं देता। यहाँ शांतनु को ये तक कह देता है Ishan कि आपने तो अपनी एक नई दुनिया बसा ली है। एक बार फिर से Ishan ईशा और शांतनु को ताने मारेगा।